आपके लिए एक वीडियो लेकर के आया हूं और जैसा कि आप देख रहे हैं हमारे पीछे यह बोर्ड है और यह डिजिटल स्मार्ट बोर्ड है बहुत सारे लोग बोल रहे थे कि आप दिखाईए कैसा बोर्ड है क्या फंक्शनलिटी जैसा दिखता है क्या फीचर से तो अभ आप साइज देख रहे हैं यह 75 इंचेज हमारे पास स्टार्ट होता है 65 75 और 86 इंचेज तीन डिफरेंट साइजेज है और बता दे इसके बिल्ड क्वालिटी बहुत ही बढ़िया है बहुत ही सॉलिड है जैसा कि आपको फिल भी हो रहा होगा देख भी रहा होगा और यह ज इसमें आपको मैमरी भी मिलता है space भी मिलता है अलग-छाइन धेस पेस का तो इसमें जैसा कि हम लोग अगर यूज करते थे पहले इंट्रक्टीप Smartboard तो उसमें क्या होता था कि प्रोजेक्टर लगाईये या सिस्टम लगाईये laptop लगाईये बढ इसमें ऐसा कुष नहीं है ना कुछ लगाने के जुरुत है जो भी आज के इंडिया के रेप्यूटेड जो इंस्ट्यूट है जो अनलाइन क्लासेश प्रवाइड करता है जैसे कि यह भी जहां पर अभी हम खड़े होकर के आपको बता रहें यह इंजिनियर बीके गुपता फ्रॉम पटना इनका यह सारे फीचर से और बोर्ड का इंटरफेस कैसा है वह बस मैं आपको दिखा रहा हूं यह यहां पर है और यह भी आपको ओपन होगा दिस इस दे फॉर्स्ट पेरेंस हाव इट लुक्स जैसा कि आप देख रहे होंगे और यहां पर पैन है पैन में बहुत सारे टूल से बहु लिखे पैन से भी आप कुछ भी लिख सकते हैं जैसे कि अभी मैं लिख रहा हूं और यह फिंगर मैंने पैन यहां पकड़ लिया और यह फिंगर देखे इसे भी मैं लिख रहा हूं और बहुत ही स्मूध इतना स्मूध है यह बात मानिये जैसे हम लोग वाइट बोर्ड प पता पाऊंगा लिकिन इसको मैंने दिखाया और यह सारी इधर से slides बनते जाता है आते जाता है इसको fullscreen करना तो fullscreen भी हो जाएगा यह आगया कलर कुलर भी जो है आप यहां से change कर सकते हैं कि लिख सकते हैं यह देख रहे होंगे एरेजर उरीजर भी है स्मार्ट पेन भी है स्लाइड स्लाइड जो भी है आप इसको यहां पर यूज कर सकते हैं और बाकी और एडवांस और अच्छे से वीडियो जो है आगे लेकर करके आएंगे थैंक यू